हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। तो चलिए आज झटपट से 10 से 15 मिनट में हम ये सूजी आलू का snacks बना के तैयार करेंगे। इसे आप ठंडे होने पे भी खा सकते हैं। ये देखिए ये कितना क्रिस्पी बन के तैयार हुआ है। मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ। ये ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है इसे खाने में। तो यहाँ पे मैं पैन को कर लिया गर्म। इसमें मैं दो चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ, एक चम्मच काला सरसों डालेंगे, इसे हल्का सा चटक जाए तो एक चम्मच जीरा और एक चम्मच सफ़ेद तिल डाल के इसे लगभग 15 से 20 सेकंड तक इस तरह से फ्राई कर लेंगे। तो जब ये थोड़ा सा चटक जाएगा तो इसमें मैं एक हरी मिर्च ले रही हूँ, इसे बारीक काट के डाल दें। दो कटोरी मैं यहाँ पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो दो कटोरी पानी के लिए एक कटोरी सूजी, इस हिसाब से आप माप से लें। एक चम्मच इसमें चिली फ्लेक्स डालेंगे। और यहाँ एक कटोरी सूजी ले रही हूँ। इसे इस तरह से चलाते हुए धीरे धीरे सूजी को हम इसमें डालेंगे। एक ही बार ज़्यादा सूजी ना डालें, धीरे धीरे इसमें डालते रहें और इसे चलाते रहें। अब इसमें हम एक चम्मच नमक का इस्तेमाल कर रही हूँ और इसे लगातार इस तरह से चलाते रहें जब तक कि ये पैन ना छोड़ दे। फ्लेम को हम लो रखेंगे। सूजी के डालने के बाद ही हम फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे। लो फ्लेम पे जब तक सूजी पैन ना छोड़े तब तक हम इसे चलाते रहेंगे और इसे 10 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। आठ से दस मिनट बाद ये देखिए ये भी हल्का हल्का गर्म है, उतना ज़्यादा ठंडा इसे ना करें, हल्का हल्का ही ये गर्म है। तो अब हम मैंने इसे दो आलू कद्दूकस करके डाल दिया है और साथ ही यहाँ पे ढेर सारा धनिया का पत्ता ले वो डालें और इसे अच्छे से तब तक इस तरह से मैश करेंगे जब तक आलू और सूजी बढ़िया तरीके से आपस में मिल नहीं जाती। तो ये देखिए अब हम क्या करेंगे कि अपने हथेली पे लगाएँगे तेल और इसमें से एक टुकड़ा काट तो अब हम इसे क्या करेंगे कि रोलिंग बोर्ड पे इस तरह से बड़ा सा गोल कर लेंगे और इसे छुरी की मदद से बहुत ही आसानी से छोटे-छोटे पीसेस में काट लें। आप इसको कोई भी अपना मनचाहा शेप दे सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से हम थोड़ा सा हल्का फुल्का इसे चिकना कर लेंगे। तो इसी तरह से मैंने सारे इस तरह से बना लिया है। तो इधर मैंने तेल को चढ़ा दिया है। तेल बिल्कुल अच्छे से पूरा गर्म हो चुका है। तो एक एक करके हम इसमें सारे पीसेस को डाल देंगे और डालने के बाद फ्लेम को बिल्कुल हमें मीडियम कर देना है। अब मीडियम पे हम इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। अभी हमें कलछी ये सब बिल्कुल नहीं चलाना। जब ये थोड़ा सा फ्राई हो जाए तब जाके हम इसमें चलाएंगे। जब ये सेट हो जाएगा तो, तो ये देखिए एक तरफ से अच्छी तरह से ये सिक चुका है। तो फिर से हम पलट लेंगे और दूसरे तरफ से भी अच्छे से इसे गोल्डन ब्राउन होने देंगे। बहुत ही जल्दी ये बन जाता है, फ्राई हो जाता है। तो ये देखिए इसका कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है, दोनों तरफ से ये बढ़िया तरीके से सिक चुका है। तो चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं। तो ये देखिए कितना सुंदर कलर आया है, देखने में ही ये कितना ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है ये। तो आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई करें, आपके बच्चों को, बड़ों को, सबको ये ज़रूर पसंद आएगा। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो please please like share subscribe ज़रूर करें। Thank.